अच्छा जी, क्या मामला था ये?
सर ये मामला ऐसा था कि मैं ड्राइवर आदमी हूँ और मेरे सातवें महीने में मेरी जनानी के पास में अवैध नंबरों से फ़ोन आया।
जी।
तो उनको हमने समझाया, जनानी से भी मैंने बोला इनको समझा दे, तो जनानी ने हर तरह उसको समझाया, मेरे पांच बच्चे हो, तुम मेरे से क्या चाहते हो, तो लेकिन वो बंदे नहीं माने।
जी।
नहीं मानने के कारण मैं अपनी गुड़गांव में गाड़ी खड़ी करके अपने शाम को घर पे आया, तो मैंने फ़ोन खोला तो उनका फ़ोन आना चालू हो गया।
जी। जी।
चालू होने के कारण मैंने जनानी को बताया कि इनको बुला।
जी।
बुलाने पे फत्ती का लड़का रोबिन आया।
वो कहाँ के हैं?
वो यहीं के हमारे मोहल्ले के ही।
आपके मोहल्ले के हैं?
हाँ। उसके बाद में उसको मैंने पूछा, भाई तू इस आदमी को बता जो हमारे जन घर पे फ़ोन करता है। तो दोनों बाप बेटे बोले, नहीं हमारे तो व्हाट्सएप में नंबर है और हम किसी को भी नहीं जानते, गांव में आसपास के सारे गांव वालों को जानते हैं, तू हमारा हमारा लड़का तो उसे ही चले गया, इसके पास में व्हाट्सएप में नंबर है।
जी।
तो उसके बाद में मैंने उस वो जो नंबर से फ़ोन आता था घर पे, उसको मैंने तलाश किया तो वो शाहिद कुरैशी के नाम पे मिला, यहीं अपने कसायों में ही।
अच्छा, कसाई है वो लड़का?
जिसकी सिम को यूज करता था वो शाहिद कुरैशी की सिम थी जिसको ये यूज करता था।
जी।
अपनी जब सिम आ, आ ये घर पे आया था तो इसने अपने फ़ोन से दो ही कॉल किए थे, तो उसकी वजह से मैंने इसको छोड़ भी दिया।
ठीक। जी।
तो उसके बाद में इसने ये फ़ोन वाला नहीं बताया, तो अब इसका मैंने पता लगाया तो शाहिद कुरैशी के नाम से ये सिम है और यहीं इसके पास वो लड़का काम करता है।
जी।
तो उसके बाद मैंने थाने में रिपोर्ट दी, तो तीन बार मेरी थाने ने तीन महीना तक मेरी रिपोर्ट ही दर्ज नहीं की।
थाना कौन सा है?
ये सीकरी थाना है, पूरन लाल थानेदार है, इसने तीन महीना तक मेरी रिपोर्ट दर्ज नहीं की।
हम्म।
उसके बाद अब एक बच्चलन जनानी है, उससे मेरी जनानी को कोई झगड़ा नहीं, कुछ भी नहीं, उस उससे मेरी जनानी को इन्होंने पिटवाया।
हम्म।
और जिस टाइम वो लड़का पकड़ा उस टाइम वही जनानी मेरे घर पाई, नहीं मैंने कोई रोल मचाई नहीं कुछ किया, उसको पकड़ के बिठा लिया। तो मेरे को ये बता फ़ोन कौन करता है, तो उस जनानी को उस टाइम पता लग गया। तो उसी टाइम वो जनानी सुबह मैंने उसके घर देखी लड़के वाले के, और एक महीना पीछे मेरी जनानी के ऊपर हमला कर दिया उसने।
हम्म।
तो वो जनानी हमारे घर आती जाती थी, वो जनानी ने नंबर ले जाके मेरे हिसाब से उनको इस गैंग को दिया। इस गैंग को सातवें महीने में मैंने इस गैंग के खिलाफ मुकदमा किया, सीकरी थाने में नहीं दर्ज हुआ। तो अभी बारह तारीख को पहले महीने में मैंने कोर्ट से इस्तीफ़ा किया है, उसमें मेरे को कोई न्याय नहीं मिल रहा है। और उसके बाद में आठ तारीख को मेरे भाई की बेरबानी के साथ चार पांच लोगों ने ज़बरदस्ती रेप गैंग रेप कर दिया है, उसमें भी हमको कोई न्याय नहीं मिल रहा है। और इनके कम से कम दो सौ घर हैं और हमारा एक घर है, और उसकी वजह से दबाव बना बना के हमसे राजीनामा लिखवाना चाहते हैं। ये
हाँ तो आपने इनके माँ बापों से बात की हो, वो क्या कह रहे हैं?
हाँ माँ बाप तो सबको बता दिया, कोई भी मुलजिम को नहीं बताता है। जितने भी बंदे मैंने पकड़े हैं सबके माँ बाप के पास गया। एक पालकी में एक लड़का बोला था, उसके पास में हमारा मोहल्ले का ही लड़का बोला, उससे मेरी बात हुई, उसने बता दिया कि मैं इसको तेरे से मिला दूंगा। अभी तक उसने वो बंदा मेरे सामने नहीं आया। एक मोहिन नाम का बनता है। ये पांच नंबर हैं, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच नंबरों की एक बंदा इनमें मेरी नज़रों में है और दूसरा बंदा भी यहाँ सीकरी में ही है। तीन बंदे मैंने पकड़ चुका हूँ इनको, जो ये
नहीं, आपने इनके माँ बापों से गए हैं, वो क्या कह रहे हैं?
हाँ वो कहते हैं कि नहीं हमारा लड़का है ही नहीं ऐसा, ये करता ही नहीं है और सिम वो सारी वहीं पकड़ी जा रही है। उनके पास कोई जवाब नहीं देते, दबंगगिरी दिखाते हैं।
तो जिस तरह आप बता रहे हैं कि फ़ोन आ रहा, तो आपकी बीवी ने बताया था आपको?
हाँ, हमारी बीवी ने बताया, मैंने भी बात की है, मेरे से बात उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बकवासें की है कि तू तो ड्राइवर आदमी है, तू तो वहाँ रहता है, हमारी तो बहुत पुरानी सेटिंग है, ये है वो है, मतलब दिन देश भर की मतलब इस, इस जनानी की ज़िंदगी ख़राब करने की बात की है उन्होंने।
उसकी कोई रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग है वो?
रिकॉर्डिंग हमारे पास में कोई नहीं है, हमारे पास में सादा फ़ोन है।
सादा फ़ोन था।
हाँ, तो हमने एसपी को, भरतपुर डीएसपी को, नगर सीओ को कोर्ट से इस्तीफ़ा कर रखा है।
तो
थानेदार को दो रिपोर्ट दिए, रिपोर्ट लिखवा के ले लेता है और उसको कचरे में पटक देता है। कोई थानेदार ने हमारी रिपोर्ट अभी तक दर्ज नहीं करी।
यहाँ की प्रशासन, यहाँ यहाँ की पुलिस से आप खुश नहीं हो?
यहाँ पे यहाँ की पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। कांग्रेस की सरकार है, वाजिब अली यहाँ एम एल ए, उसके उसको जब मेरे उन उन आवेद नंबरों से बात हुई, उन्होंने उजगर मेरे सामने वाजिब अली का नाम लिया है और उस थानेदार का नाम लिया, पूरन थानेदार का, कि ये ये सारे काम ये करवा रहे हैं। और उनको मैंने रंगे हाथ पकड़ भी लिया, घर बुला के भी पकड़ लिया है, लेकिन अभी तक कोई थाना कार्रवाई नहीं कर रहा है। अभी मैं अपने मुकदमे की वो नकल लेने गया तो वो भी नहीं दे रहा। थानेदार बात नहीं करता है। थानेदार को तो ये जैसे ये तो दलाल लोग हैं, ये तो थानेदार को कुछ भी दे देते हैं। ये एक तेरा मेरा झगड़ा हो गया और इनको इनसे बात कर ली, इनको ये दस हज़ार मार लेंगे, थानेदार से फ्री में पिंड छुड़वा देंगे। थानेदार तो बिका हुआ, सीओ ने थानेदार ने दोनों ने आठ आठ नौ लो नौ लाख रुपए कमाए इस केस में, और हमको कोई न्याय नहीं मिल रहा है।
तो अब आप क्या चाहते हो यहाँ की प्रशासन?
हम तो यहाँ की गवर्नमेंट से, गहलोत सरकार से हम न्याय चाहते हैं।
न्याय मिलना चाहिए।
हाँ, न्याय मिलना चाहिए, क्योंकि हमारे साथ बहुत गलत हो रहा है। हमारा एक घर है, इनके पाँच सौ घर हैं, तो ये हमको रहने नहीं देते रात को।
अच्छा।
यहाँ पे मेरे को सौ नंबर की पुलिस को सौ नंबर पे फ़ोन करके रात को सोते को उठवा दिया। उसके बाद असलम और बरकत और फत्ती और फत्ती का लड़का मेरी जनानी की इज्जत लूटने आ गए, गेटों पे पत्थर मारे और जनानी को गलत लफ्ज बोले, इतने इतने गलत लफ्ज बोले जो जनानी मैं एक सौ इक्यावन में एक रात बंद रहा, दूसरे दिन आ गया। ये मतलब पूरी धमकी दे रहे हैं हमको। ऐसे एक सौ इक्यावन बंद करा के जनानी से बोलते हैं तेरी इज्जत लूट लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, बुलाओ जनानी को, लत्ते फड़वाओ, ये करो वो करो। तो जनानी घबरा गई, ये गेट बंद कर लिया। फिर वो पत्थर मारे हैं गेटों में। वाजिब अली पाँच पंद्रह साल अनीता एमएलए रही थी, कोई कुछ आंख तक नहीं दुखी। जब से वाजिब अली आया है, जब से हमको पाँच साल से बरोबर दुखी कर रखा है। और हम नहीं, कम से कम दस बैरबानियों की इन्होंने ज़िंदगी ख़राब कर दी है, दस पंद्रह बैरबानियों की जिनानी ख़राब कर दी है।
तो अब आप आपका आखिरी संदेश क्या है? आखिरी।
हमारा आखिरी संदेश यही है कि न्याय मिले, जो उसके मुलजिम है, गैंग रेप के मुलजिम है वो पकड़े जाएं, जो हमारे मुलजिम है वो हमारी नज़रों में, पुलिस क्यों नहीं पकड़ती उनको।
दोस्तों, सबसे पहले हमारी खबर देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Mewat Aaj Tk चैनल को और साथ में दबाइए बेल आइकन घंटी।